नमस्कार दोस्तों, TechFun में आपका स्वागत है और बिना किसी देरी किए शुरू करते हैं।
तो अगर हम इस साउंड बार को HDMI के थ्रू TV के साथ कनेक्ट करना चाहते हैं तो सबसे पहले तो हमें चाहिए रहेगी एक बेसिक केबल। जो ये नॉर्मल HDMI cable है, बाज़ार से मिल जाती है, तो मुझे तो 80-90 रुपये में मिल गई बाहर से, और शायद 1-2 मीटर 2 मीटर है वायर। कई लोग बोलते हैं कि हमें इसके लिए एक स्पेशल वायर चाहिए रहती है साउंड बार अगर कनेक्ट करना है TV के साथ, तो भाई ऐसा कुछ नहीं होता, तो ठीक है, नॉर्मल वायर से भी कनेक्ट हो सकता है, बट ऑब्वियसली वो HDMI होनी चाहिए, ऐसे नॉर्मल USB cable से तो नहीं हम कर सकते। तो उसके बाद मैं बता देता हूँ आपको जो मेरे TV के पोर्ट्स के बारे में। जो मेरे TV के पोर्ट्स हैं, जैसे कि एक है लैन का पोर्ट है, बाकी 3 ऑडियो वीडियो के पोर्ट हैं, बाकी ये नीचे वाला 3 HDMI के पोर्ट हैं और 2 USB के पोर्ट है, जिसमें से एक USB के साथ कनेक्ट है, जो ये LED आप देख रहे हैं। तो अगर हमें जो हमें साउंड बार जो हमें कनेक्ट करने के लिए जो हमें पोर्ट में कनेक्ट करना है वो हमें आर्क में कनेक्ट करना है। मैं बता देता हूँ आपको कि जो ये वाली जो आप केबल देख रही है HDMI की, इसको हमें आर्क जो एक स्पेसिफिक जो हमें पोर्ट दिया गया है उसमें हमें कनेक्ट करना। आप देख सकते हैं कि ये वाला जो पहला पोर्ट जो HDMI का पोर्ट है उस पर ARC लिखा हुआ है, तो यही आर्क बोलते हैं। तो इसी के साथ हमें कनेक्ट करना है, तो हम कनेक्ट कर देते हैं पहले। तो हमारा पहला जो एंड है वो कनेक्ट हो चुका है TV के साथ। अब दूसरे एंड को हमें जो हमारा साउंड बार है उस पर हमें कनेक्ट करना है, तो हम वो भी कनेक्ट कर लेते हैं। ये मेरे जो ये मेरा साउंड बार है ये उसका बैक साइड है, और उसके बैक साइड पे अभी कुछ पोर्ट्स देख रहे होंगे इस पर, मैं दिखाता हूँ, आप शायद दिखेगा। हाँ, तो देख सकते हैं कि आप सबसे पहला जो है वो है ऑक्स के लिए, और दूसरा वाला जो ऑप्टिकल के लिए, और तीसरा वाला जो है हमारा HDMI जिस पे TV arc लिखा हुआ है। तो जो फर्स्ट एंड जो हमने कनेक्ट किया था TV के साथ, और ये उसका ये HDMI cable का दूसरा एंड है, तो इसको भी हमें इसको हमें कनेक्ट करना है इसके साथ। इसके अंदर हमें ये वाला जो है इसके अंदर हमें इसको कनेक्ट कर देना है, तो कनेक्ट कर लेते हैं। तो ये हमारा जो HDMI की कनेक्टिविटी है वो हो चुकी है। तो मैं आपको एक साउंड चला के दिखा देता हूँ कि HDMI में जो हमारा कनेक्ट हुआ है या नहीं हुआ है। तो कुछ सेटिंग्स हमें TV में भी करनी पड़ेंगी, तो चलते हैं TV की स्क्रीन के ऊपर।
तो ये हमारी टीवी की स्क्रीन है। हमारी केबल्स कनेक्ट हो चुकी थी। उसके बाद अब हम कुछ सेटिंग जो हमें टीवी में करनी है तो हम वो कर लेते हैं, क्योंकि अगर हम कोई साउंड प्ले करेंगे तो जो उसका साउंड आएगा वो टीवी से आएगा, और जबकि हमें साउंड बार पे चाहिए। अब ये देख सकते हैं, ये आप देख रहे हैं जो वॉल्यूम आ रही है ये टीवी पे आ रही है। इसका मतलब ये है कि टीवी से आउटपुट आ रही है इसकी। तो उसके लिए हम पहले सेटिंग कर लेते हैं ताकि जो साउंड बार है वहाँ पर इसकी आउटपुट आ जाए। तो ये मेरे टीवी का रिमोट है। तो इसके होम बटन से जाने के बाद मैं बता देता हूँ, सेटिंग्स पर जाएंगे। अगर आपको दिख रहा होगा तो मैं थोड़ा सा जूम भी कर देता हूँ, थोड़ा इजी हो जाएगा। उसके बाद क्या करना है, इनपुट्स पर जाना है। इनपुट्स पर जाने के बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कनेक्टेड इनपुट में HDMI बता रहा है। तो इसका मतलब यही है कि जो हमारा साउंड बार है वो HDMI के थ्रू कनेक्टेड हो चुका है। और सबसे पहले तो हम इसको सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने से पहले हम एक काम कर लेते हैं, जो उस नीचे वाली ऑप्शन है इसको ऑन कर लेते हैं। जैसे कि HDMI control, इसको ऑन कर लेते हैं, डिवाइस ऑटो पावर ऑफ उसको भी ऑन कर देते हैं, और जो TV auto power on है उसको भी ऑन कर देते हैं। और जो नीचे वाला जो एक ऑप्शन है हमारे पास स्टे ऑन प्रीवियस सोर्स करके है। इसका मतलब गाइस ये है कि भी जैसे ही हमारा टीवी रिबूट होता है या फिर हम दोबारा से इसको टर्न ऑन करते हैं तो लास्ट जो सोर्स रहेगा हमारा उसके साथ वो ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाएगा। जैसे कि हमारा अगर हमने इनपुट हमने अपना AV दी हुई है या फिर HDMI 1, 2 या 3 दी है, तो जो लास्ट हमारा रहेगा उससे हमारा कनेक्ट हो जाएगा। तो साउंड बार के लिए हमें इसको ऑन करना पड़ेगा, क्योंकि जैसे ही टीवी ऑन होता है तो हम चाहते हैं कि हमारी डायरेक्ट जो आउटपुट है इसकी वो साउंड बार में आए, तो उसको हमें ऑन रख लेते हैं। उसके बाद जैसे मतलब ये टीवी की अलग अलग ऑप्शन आती है। जैसे कि मेरा ये MI का टीवी है तो इसमें डायरेक्ट यहाँ पे इनपुट्स का ऑप्शन आ रहा है, तो आप अपने टीवी के अकॉर्डिंग इसको देख सकते हैं। तो इसमें आप देख सकते हैं जो इनपुट्स आ रही है, एक चैनल आ रहा है और दूसरा आ रहा है HDMI। तो अभी HDMI से कनेक्टेड है तो उसको हम HDMI पे कनेक्ट कर लेते हैं। तो जब हमारा HDMI में कनेक्ट हो जाता है, HDMI पे कनेक्ट होने के बाद हम अपना एक बार टीवी को रीस्टार्ट कर लेते हैं। टीवी मेरा रीस्टार्ट हो रहा है तो मैं दिखाता हूँ भी आपको। जैसे ही टीवी रीस्टार्ट होएगा उसके बाद ये देखो HDMI are connected करके आपने अगर देखा होगा पॉपअप, तो इसका मतलब यही है कि जो हमारा साउंड बार है वो कनेक्ट हो चुका है। मैं आपको एक ऑडियो चला के बता देता हूँ कि इसका साउंड कहाँ से आ रहा है। तो ये कुछ NCS के कुछ म्यूज़िक्स हैं, मैं प्ले करता हूँ।
The year is 1991.
तो आप देख सकते हैं कि जो मेरा साउंड है वो इससे आ रहा है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे भी HD, sorry मैं पहले आवाज़ कम कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे अरे यार HD लिखा हुआ है। इसका मतलब ये है कि जो इसकी आउटपुट आ रही है वो अब हमें साउंड बार पे आ रही है, टीवी पे नहीं आ रही है। दूसरा तरीका ये है चेक करने के लिए, जब भी मैं अपने जो टीवी की जो वॉल्यूम को अप एंड डाउन करूँगा तो आप देख सकते हैं कि उसका रिफ्लेक्शन टीवी पे नहीं आ रही है। तो इसका मतलब यही है कि जो हमारा टीवी पे साउंड नहीं आ रहा है इसका, हमें डायरेक्ट इस पे आ रहा है। तो दिखाता हूँ मैं आपको। ये देखो, जब मैं बढ़ाऊँगा तो ये कुछ कम ज़्यादा हो रहा है।
तो आपने देखा कि जो HDMI connectivity के साथ हमने साउंड बार को कनेक्ट किया और उसके बाद आप ये आउटपुट देख रहे हैं। तो जो उसका sound test रहेगा, कुछ मैं सॉन्ग्स पर प्ले करूँगा, कुछ तो नहीं, मैं एक आधा सॉन्ग प्ले करके दिखा दूँगा इसकी वीडियो के एंड में, तो देख लेना उसको। और मैं रेकमेंड करूँगा कि ईयरफोन्स या कोई हेडफोन पहन लें, जिससे कि इसकी जो आउटपुट आ रही है वो आप मतलब एक्यूरेट तो नहीं मैं बोल सकता, लेकिन हाँ कुछ हद तक आप फील कर पाओगे। जो भी इसका बेस रहती है, जो इसकी बीट रहती है, वो उसको फील कर पाओगे। वॉल्यूम स्टार्टिंग में थोड़ा लो रखना, क्योंकि बीट के अकॉर्डिंग कभी एकदम एकदम हाई हो जाता है। तो मैं तो ये भी रेकमेंड करूँगा कि थोड़ा सा वॉल्यूम अपने अकॉर्डिंग कम रखना, और जैसे आपको लगेगा फिर उसके बाद आप वॉल्यूम को तेज़ कर सकते हैं। तो गाइस मतलब ये इस वीडियो के अंदर सिर्फ इतना ही है, और नेक्स्ट वीडियो में मैं इसका कंप्लीट एक रिव्यू दूंगा और इसका कंप्लीट sound test के बारे में बात करूंगा। और अगर कुछ प्रॉब्लम आती है आपको कुछ इसकी कनेक्टिविटी में, तो आप प्लीज़ Comment section में जाइए, कमेंट करिए, और मैं जल्दी से जल्दी इसको रिजॉल्व करने की कोशिश करूँगा, बताऊँगा, शायद हेल्प कर सकूँ आपको मैं कि आप कैसे इसको कनेक्ट कर सकते हैं, या फिर कुछ भी डिफ़िकल्टी है, कुछ भी प्रॉब्लम आ रही है तो प्लीज़ एक बार Comment section में जरूर जाकर और कमेंट कर दीजिए। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो उसको लाइक कर देना, और अगर आप न्यू हैं तो उसको एक बार Subscribe कर देना यार, थोड़ा सा हेल्प हो जाती है। तो तब तक के लिए अपना ध्यान रखो सब, बाय।